16 जनवरी से 22 जनवरी की 12 राशियों की क्या स्थिति होगी इसके बारे में चर्चा करेंगे। और इस सप्ताह मैं आपको बता दूं, मंगल और बुध दोनों के दोनों सिंह राशि में विराजमान हैं, यानी कि रोचक योग इस सप्ताह बनेगा। अचानक ही कुछ राशियों को धन लाभ होगा, कुछ राशियों का धन हानि भी होगी। अब वो राशियां क्या है इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इस सप्ताह नवम और पंचम का योग भी बनेगा। शुक्र आपके नवम भाव में बैठेंगे और गुरु मंगल का नवम पंचम योग भी बनेगा, यानी काफी साला हलचल भरा ये सप्ताह रहेगा, यानी कि 16 से 22 जनवरी। अब बात कर लेते हैं लिब्रन्स की, यानी तुला राशि की। ये सप्ताह यानी 16 से 22 जनवरी के बीच में बड़ा चेंज आप में आएगा। आप खूब किसी गुरु की मोटिवेशनल या आध्यात्मिक वीडियो काफ़ी देखने वाले हैं, दिन रात देखने वाले हैं। आध्यात्मिक बड़े बदलाव तुला राशि के अंदर आएंगे। कुछ आप योग की पद्धति भी अपनाने वाले हैं अपने हेल्थ को ठीक करने के लिए। इस सप्ताह हेल्थ में अगर देखा जाए तो अधिक चाय और रेडी पटरी का खाना खाने के कारण आपको गैस की और एसिडिटी की समस्या रह सकती है। धन की स्थिति के बारे में बात करें तुला राशि की, तो ये सप्ताह धन के लिए अच्छा है। रुका हुआ धन आपको मिलेगा, लेकिन आपको दो चार बार कॉल करनी पड़ेगी, क्लाइंट के घर जाना पड़ेगा, यानी हार नहीं माननी, लेकिन धन संबंध रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा। माता पिता को इस सप्ताह आप कोई स्वेटर, कोई वस्त्र, कुछ ना कुछ गिफ्ट देने वाले हैं तुला राशि वाले, यानी माता पिता को कुछ गिफ्ट भी इस सप्ताह आप देंगे। करियर के लिए देखा जाए तो इस सप्ताह शुक्र मंगल का योग जो बना हुआ है और सूर्य का जो ट्रांजिट मकर राशि में हो रहा है, तो बॉस आपके काम की तुला राशि वाले 15 तारीख के बाद तारीफ करने वाले हैं और सरकारी दफ्तर के आपके चक्कर कटेंगे, यानी ऑफिस की तरफ से आपको सरकारी दफ्तर भेजा जा सकता है, बैंक में भेजा जा सकता है या ऑफिस की दूसरी ब्रांच में आप जा सकते हैं। तो कुल मिला के करियर में ये सप्ताह अच्छा रहने वाला है, सीनियर से तारीफ आपको मिलने वाली है, लेकिन ट्रैवलिंग वाला रहेगा। रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो इस सप्ताह रिलेशनशिप तुला राशि का नॉर्मल रहेगा। आ, साथ ही साथ किसी पुराने मित्र से आपकी टेलीफोनिक वाद विवाद हो सकते हैं, बहस हो सकते हैं, ऐसा योग बन रहा है। और पुराने दोस्त आपको किसी बुरे लत में ले जा सकते हैं या बुरे काम को करने का के लिए प्रेरित कर सकते हैं, तो थोड़ा सावधान रहे। बाकी रिलेशनशिप अच्छा है।